Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे FanCode ECS T10 CZECH REPUBLIC की, जो कि मैच हो गया यहाँ से P Jain Guardians versus United CC के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। Pitch Report देख लेते हैं एक बार और लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम देख लेते हैं एक बार कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, तो इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि, कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि पूरी टूर्नामेंट कवर की जाएंगे। आज के दिन के चार मुकाबले, चारों मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। इसके साथ साथ यहाँ से पौंडीचेरी टी टेन के भी वीडियो इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब करना है और यहाँ से टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको टेलीग्राम में मिलेगी। तो टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी लिंक अटैच किया हुआ है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं कर रहा तो टेलीग्राम में जाके आप सर्च भी कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको वहीं पर मिल जाएगी। तो बात करें इस मैच की, तो ये मैच दोपहर में दो बजकर तीस मिनट पर विनोर क्रिकेट ग्राउंड प्रयाग सी चेक रिपब्लिक में खेला जाएगा। Pitch Report यहाँ से न्यूट्रल और बैलेंस है, लेकिन यहाँ से यहाँ भी यानी कि इस ग्राउंड के ऊपर भी आपको बॉलर्स को ही ज़्यादा सपोर्टेड पिच दिखेगी। 80 से 100 रन के भी आसपास स्कोर बनता हुआ नजर आएगा। अ, अभी तक इस ग्राउंड में इस टूर्नामेंट से पहले छः मैचेस खेले गए थे, जहां पर एक भी मैच में यहाँ से 80 के प्लस स्कोर नहीं गया। तो इसके लिए इसके आसपास स्कोर बनता हुआ नजर आएगा। और अभी तक इस टूर्नामेंट में भी देखा गया है कि इतना ज़्यादा स्कोर होता नहीं है। बाकी चेजिंग रिकॉर्ड कुछ इस तरह से था, छः मैच के अंदर चार बार चेजिंग करने वाली टीम ने जीती थी। तो जो भी टीम टॉस जीतेगी यहाँ से चेजिंग करना पसंद कर सकती है। बात करते हैं ऐसे टीम PLZ की, दो मैच के लिए दोनों ही मैच यहाँ से हार के आ रही है और यहाँ से एक मैच तो वो कल यूनाइटेड सीसी के सामने ही आ रही थी यहाँ से। तो ये थोड़ा सा ध्यान में रख के चलना है, क्योंकि ये जो टीम है यहाँ से I think है शायद इस टूर्नामेंट की सबसे कमज़ोर टीम यहाँ से PLZ ही है, क्योंकि इतना कोई खास बड़ा प्लेयर या बड़ा नाम इनकी टीम में है नहीं। बाकी बात करें ऐसे सली, सलीलन की, तो बत्तीस रन किए थे सेकंड मैच के अंदर, इससे पहले पहले मैच के अंदर आठ रन पे आउट हो गए थे। ओपनर करता है। और वैसे भी देखो इस टीम की बात करते हैं, इस टीम से हमें ज़्यादा प्लेयर्स नहीं लेने, यहाँ से चार प्लेयर ही लेने और चार प्लेयर्स में से एक तो यहाँ से भी हम सलीलन को ही लेके जाएंगे। बाकी मिलन वसाड़िया के ऊपर एक बार, अ, रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हो, क्योंकि ओपनिंग करवाता है। हालांकि दोनों ही मैच के अंदर ओपनिंग तो उसने करवाई, लेकिन परफॉर्मेंस इतना कुछ खास नहीं रहा। तो फिर भी अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तो यहाँ से इनके ऊपर आप भरोसा करके इनको लेके जा सकते हो। बाकी जतिन कुमार ने दोनों ही मैच के अंदर ठीक ठाक बैटिंग की है, तो इनको जरूर अपनी टीम के अंदर शामिल करेंगे। ये डेफिनेटली हमारी टीम के अंदर रहने वाले हैं। बाकी निर्मल कुमार बैटिंग के साथ साथ ऐसे ओवर्स भी कर रहे हैं, इनके ऊपर एक बार भरोसा कर सकते हो। ऊपर से बैटिंग करते हैं, साथ में ओवर्स पूरी करवाते हैं, तो यहाँ से इनके ऊपर आप एक बार भरोसा करके इनको लेके जा सकते हो, यहाँ से अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तभी।
कपिल कुमार ने लास्ट मैच के अंदर एक विकेट निकाला था, इससे पहले पहले मैच के अंदर दो ओवर्स की गेंदबाजी की थी, हालाँकि उनको विकेट नहीं मिला था, लेकिन ये बंदा हर एक मैच के अंदर पूरी ओवर्स करता हुआ नजर आएगा। तो इन दोनों में से किसी एक बॉलर्स को आपको लेना है, यहाँ से निर्मल कुमार को लो या फिर ऐसे कपिल कुमार को, दोनों में से किसी एक बॉलर को लेना है। एल्दो सलीम की बात करूँ तो लास्ट मैच के अंदर उनकी बैटिंग नहीं आई और ना तो उनसे बॉलिंग करवाई गई, तो अभी के लिए तो इनको मैं सजेस्ट बिल्कुल नहीं करूँगा। रिस्की वगैरह बहुत रिस्की खेलो, वन साइडेड लॉस वाला रिस्क लेते हो तभी इनको लेके जाइएगा, क्योंकि यार ऐसे प्लेयर्स होते हैं जो कभी-कभी ऊपर से आके ऐसे बड़े स्कोर भी कर लेते हैं, तो अगर रिस्क लेना चाहो तो रिस्क ले सकते हो, बाकी अभी के लिए मैं सजेस्ट नहीं करूँगा। डीजो विंसेंट ने पहले मैच के अंदर नौ रन किए, दूसरे मैच के अंदर परफॉर्मेंस करने का मौका नहीं मिला, और वैसे भी उनके दो मैच के रिकॉर्ड्स है जहाँ पर उन्होंने सिर्फ चार रन किए हुए, तो इनसे कोई ज़्यादा एक्सेप्टेशन भी नहीं रखेंगे। बाकी ये फनी मंटांडा और या से शरण रविचंद्रन, इन दोनों में से किसी एक ही प्लेयर्स को आपको लेना है। अभी देख लेना आप किसको लेना चाह रहे हो। ऐसे फनी मंटांडा ने दोनों ही मैच के अंदर दो दो ओवर्स पूरी की है, तो थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ से फोकस यहाँ से फनी मंटांडा के ऊपर कर सकते हो, क्योंकि दोनों ही मैच के अंदर यहाँ से दो दो ओवर्स की गेंदबाजी की है, तो इनको ट्राई कर सकते हो। बात करते हैं ऐसे सलीम खान की, तो इनके ऊपर ज़्यादातर जनता की नज़र होने वाली है, लेकिन I think शायद दो ओवर्स पूरी करवाता हुआ नजर आएगा। पहले मैच के अंदर दो विकेट निकाली, दूसरे मैच के अंदर यहाँ से ओवर्स नहीं की, लेकिन यहाँ से सामने वाली टीम चार मैच के अंदर ही जीत, चार ओवर्स के अंदर ही जीत गई थी। यहाँ से फिफ्टी थ्री रन चाहिए थे सामने वाली टीम को जीतने के लिए, जहाँ से चार ओवर्स की गेंदबाजी की थी। और ये जो बंदा आता है यहाँ से आखिरी के ओवर में आता है, यानी कि डेथ ओवर्स वगैरह में आता है, तो यहाँ से इनको आपको डिफरेंशियल वे में ट्राई करना है। लेकिन इससे पहले भी यहाँ से पहली मैच जो होती है ना, पहली मैच के ऊपर एक बार फोकस कर लेना है। ऐसे पी एल जेड जहाँ से पहली मैच खेलती है वहाँ पर इनके ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखना कि ये बंदा ओवर्स करता है या नहीं करता है। अगर यहाँ से ओवर्स करता है तो इनको डेफिनेटली आपकी टीम के अंदर रहना है। बाकी शाह जैब अली लास्ट मैच के अंदर बिल्कुल परफॉर्मेंस नहीं है, इनके ऊपर भी अभी के लिए भरोसा नहीं कर सकते। हालांकि पहली मैच के अंदर जो भी परफॉर्मेंस करता है तो उसके बेसिस पर हम लोग किसी को भी यहाँ से ट्राई कर सकते हैं। देखो <clears throat> किसके ऊपर नज़र, यहाँ से सलीम, शहबाज अली, यहाँ से एक ये सलीम है, इनके ऊपर भरोसा कर सक, एक बार इनको <clears throat> इनके ऊपर आप नज़र रख सकते हो। और जैसे मिलन वसाड़िया, ये कुछ तीन चार प्लेयर है, इनके ऊपर आपको पहली मैच के अंदर नज़र रखनी है। अगर परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आता है तो दूसरी मैच के आप लोग यहाँ से इनको पिक कर सकते हो। बाकी बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट वगैरह आपको वहीं पर मिलने वाली है। बात करते हैं ऐसे टीम यूसीसी की, तो दो मैच खेली जहाँ से एक मैच जीत के आ रही है जो कि यहाँ से पीएलजेड के सामने जीती, और यहाँ से एक मैच हार के आ रही है जो कि यहाँ से बोहेमिया के सामने हार के आ रही है। तो यहाँ से ये मैच भी यहाँ से जीतने के चांसेस तो यूसीसी के थोड़े से ज़्यादा लग रहे हैं, क्योंकि यहाँ से प्रमोद बगोली और यहाँ से प्रियूष सिंह बाघेल यहाँ से दोनों ओपनिंग करवा रहे हैं। और बाघेले की बात करें जैसे बैटिंग के साथ साथ यहाँ से ओवर्स भी कर रहे हैं। सोलह मैच के अंदर करीबन आठ के एवरेज से यहाँ से 84 रन थे और साथ में नौ विकेट भी निकाली हुई थी। हालांकि दोनों ही मैच के अंदर विकेट नहीं मिली, लेकिन फिर भी एक बार इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। बाकी प्रियांशु प्रियुष सिंह बाघेल ने लास्ट मैच के अंदर बत्तीस रन किए, तो एज अ प्लेयर तो ठीक ठाक है, एज अ पंद्रह मैच के अंदर करीबन एक सौ पचासी रन किए सोलह के एवरेज से, और साथ में विकेट भी ले लेते, तो कभी भी ओवर्स करके यहाँ से विकेट भी चटका सकते हैं। तो इन दोनों ही प्लेयर्स इंपॉर्टेंट रहेंगे, दोनों को ही ट्राई कर सकते हो। लेकिन यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन से इस बंदे को लेना बिल्कुल मत भूलिएगा। ओवरऑल उनके आंकड़े काफ़ी अच्छे हैं, ऐसे सोलह मैच के अंदर करीबन अट्ठारह के एवरेज से दो सौ तैंतीस रन है और इस टीम के सामने डेफिनेटली ये बड़ा स्कोर करता हुआ नजर आएगा। इवन विकेट कीपिंग से भी आपको अच्छा खासा स्कोर करता हुआ नजर पॉइंट्स देता हुआ नजर आ सकता है। इवन टीम की कैप्टनशिप करवा रहे हैं, एक जिम्मेदारी भरी नॉक इनकी तरफ से आ सकती है। बात कर रहे हैं ऐसे आयुष शर्मा की, तो दोनों ही मैच के अंदर ओवर्स नहीं की, इवन लास्ट मैच के अंदर उनकी बैटिंग भी नहीं बैटिंग भी नहीं आई, पहली मैच के अंदर चौदह रन किए थे। और इनके ऊपर देखो आप देख सकते हैं ऐसे दस मैच के अंदर करीबन चालीस के एवरेज से दो सौ पैंतीस रन किए हुए। प्लेयर्स काफ़ी बढ़िया है यहाँ से, कभी भी इनकी तरफ से बड़ा परफॉर्मेंस आ सकता है, इवन पचास साठ रन वाला परफॉर्मेंस भी इनकी तरफ से आ सकता है। इवन बॉलिंग करेंगे तो ऐसे विकेट भी चटका सकते हैं, तो ये, ये थोड़ा सा ध्यान में रख के इनको डेफिनेटली आप ट्राई कर सकते हो। जाहिद इकबाल पिछले दोनों मैच के अंदर वॉश कर रहे हैं लेकिन विकेट नहीं मिल रहे, तो इनको डिफरेंशियल वे में ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी घनश्याम कुमार की बात करूँ तो पहली मैच के अंदर उन्होंने सोलह रन किए थे, दूसरी मैच के अंदर उनकी भी बैटिंग नहीं आई, तो यहाँ से इनको भी थोड़ा सा डिफरेंशियल वे में इन दोनों प्लेयर को ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, श्यामल जोशी या फिर ऐसे घनश्याम कुमार, लेकिन यहाँ से दोनों में से किसी एक को, एक को ही ट्राई करेंगे। बात करते हैं ऐसे मुस्तफ़ा नवाब की, तो इंपॉर्टेंट पिक रहेगा। इवन ज़्यादातर पब्लिक इस मैच के अंदर इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन करके आ सकती है, तो आप भी इनको ट्राई कर सकते हो एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के तौर पर। बाकी अर्पण शुक्ला लास्ट मैच के अंदर एक विकेट निकाली, पहले मैच के अंदर विकेट नहीं मिली, लेकिन हर एक मैच के अंदर, अंदर लगभग आपको पूरी ओवर करते हुए नजर आएंगे, तो इनको डिफरेंशियल में ट्राई कर सकते हो। बाकी अमित पंगरकर को लेने का कोई मतलब बनता नहीं है, सॉरी अमित पंगरकर, तो कन्फ्यूजन वही थी कि अमित पंगरकर को लेने का कोई मतलब नहीं बनता, लेकिन यहाँ से अमनदीप भी, अमनदीप बिंद्रा जो है यहाँ से पहली मैच के अंदर उनको परफॉर्मेंस करने का मौका नहीं मिला, लेकिन दूसरी मैच के अंदर दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट जरूर निकाली, तो इनके ऊपर आप भरोसा करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करा दूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आइए चलिए देख लेते हैं अभी हमारी फैंटेसी टीम कौन सी रहेगी, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन की बात करूँ तो ऐसे ए सिंह को ही मैं लेके जाऊंगा। आप अगर चाहे तो ऐसे घनश्याम कुमार को ले सकते हो, लेकिन याद रहे पहली मैच के अंदर उन्होंने सोलह रन जरूर किए थे, लेकिन दूसरी मैच के अंदर, अंदर उनकी बैटिंग भी नहीं आई थी। लेकिन ये जो बंदा है वो ऊपर से खेलता है, तो इनको डेफिनेटली आप टीम के अंदर शामिल कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन से ऐसे पी बागेल या से पी बगौली और या से वाई सलीलन को मैंने पिक किया हुआ है। बाकी ऑप्शंस सारे ठीक ठाक है, इतने कोई खास ऑप्शंस है नहीं जिनको मैं आपको सजेस्ट कर सकूँ। तो अभी के लिए इन तीनों ही प्लेयर के साथ जाएंगे। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन की बात कर दो, जैसे एम नवाब, ए शर्मा और जैसे जे कुमार हमारी टीम के अंदर रहेंगे। देखो ए शर्मा का भी सिलेक्शन काफ़ी कम है, लेकिन प्लेयर्स काफ़ी अच्छा है, तो मैंने पिक किया हुआ है। तो आप क्या कर सकते हो, इनकी जगह पर आप यहाँ से रविंद्र को लेना चाहो तो ले सकते हो। रविचंद्रन जो कि पहली मैच के अंदर विकेट निकाले थे, दूसरे मैच के अंदर विकेट नहीं मिली थी, इनका सिलेक्शन काफ़ी ज़्यादा है, तो सेफ जाना चाहो तो इनको लेके जा सकते हो।
बॉलिंग सेक्शन से यहाँ से पी मंटांडा यहाँ से एस खान, सलीम खान, जो कि मैंने रिस्की तौर पर इनको पिक किया हुआ है, तो इनको पहली मैच का परफॉर्मेंस देखेंगे। अगर इनको टीम में बॉलिंग करने का मौका मिलता है तो इनको लेके ही जाएंगे। बाकी ए बिंद्रा और यहाँ से ए शुक्ला को मैंने पिक किया। बाकी जेड इकबाल को ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, क्योंकि ये भी वो ओवर्स करवा रहा है, विकेट लेने का चांसेस है इनके पास भी, तो इनको ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी अभी के लिए कुछ इस तरह से टीम रहेगी। कैप्टन मेरे रहेंगे यहाँ से एम नवाब और यहाँ से ए शर्मा को मैंने वाइस कैप्टनशिप दी हुई है। आप अगर सेफ जाना चाहे तो यहाँ से आपके लिए बागेल सबसे बेस्ट चॉइस रहेंगे ऐसे कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की, लेकिन मैं इन दोनों के ऊपर भरोसा करके अभी जा रहा हूँ। बाकी मेरी टीम को जिस तरह से रहेगी, लेकिन याद रहेगी डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी। फाइनल लाइनअप के बाद तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अटैच किया हुआ है, इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाकर आप सर्च कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपल आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको वहीं पर मिल जाएगी। तो वीडियो अच्छा लगे वीडियो को आप लाइक और शेयर कर दीजिएगा। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस की वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाली है। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।